आप देख रहे हैं number one digital news channel TD news, सच्ची और बड़ी खबर।
नमस्कार, मैं हूं अमित कुमार, आप देख रहे हैं TD news में बिहार नीति। अभी हम बीजेपी के प्रदेश कार्यालय में हैं, जहां बीजेपी प्रवक्ता संजय टाईगर जी हैं। आइए इनसे हम बात करते हैं। सीताराम येचुरी पटना आए थे, उन्होंने गांधी मैदान में सभा को संबोधित किया और उन्होंने ये कहा कि एक बार पटना से ही जयप्रकाश नारायण दिल्ली गए थे इमरजेंसी के समय, अभी हम जा रहे हैं लोकतंत्र को बचा।
ये सीताराम येचुरी जी की पार्टी की ज़मीन खिसक गई है। पश्चिम बंगाल में विधानसभा के चुनाव में एक सीट नहीं मिला, खाता नहीं खुला। ले दे के वामपंथियों के बावजूद केरल में रह गया है, त्रिपुरा में आप धाराशायी हो गए हैं। तो आपको तो जहाँ ज़मीन था वहाँ ज़मीन तलाशनी चाहिए। अब पटना से दिल्ली जाने से क्या हो जाएगा? हजारों लोग रोज जाते हैं, उनको क्या हासिल हो जाता है? तो ज़मीन पर काम करिए, ज़मीन तलाशिए। अब तो कोई ज़मीन है नहीं आपको, आपके पैरों के नीचे कोई ज़मीन नहीं है। कमाल ये है कि फिर भी तुझे यकीन नहीं है, तब दिल्ली जा रहे हैं। अप्रासंगिक हो गई है वामपंथी पार्टियां, सीमित क्षेत्रों में उनका प्रभाव है, तो राष्ट्रीय राजनीति में वो क्या भूमिका निभा पाएंगे?
नहीं, उनका कहना है कि विपक्षी लोगों को एकजुट करते हुए हम दिल्ली जा रहे हैं इस मुद्दे पर कि लोकतंत्र को बचाना है।
नहीं, ये लोकतंत्र तो देश में बहुत मजबूत है और जब तक बीजेपी है देश के लोकतंत्र को कोई छू नहीं सकता है। लोकतंत्र तो खतरे में था जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, देश में इमरजेंसी लगाई गई थी और तब ये वामपंथी लोग इंदिरा गांधी के साथ खड़े थे। इनको लोकतंत्र से क्या लेना देना है? ये लोकतंत्र के हिमायती नहीं हैं। ये तो वो लोग हैं जब चाइना के साथ युद्ध हुआ तो चाइना का गुणगान कर रहे थे। और इनके विषय में तो कहा जाता है कि जब भारत में चाइना में वर्षा होती है तो भारत में छतरी लेकर खड़ा हो जाते हैं। तो इनकी देश निष्ठा संदिग्ध रही है और इसी कारण कम्युनिस्ट पार्टी के विभाजन भी हुआ है। तो इन वामपंथियों का जो चाल चरित्र चेहरा है वो देश की जनता जानती है, समझती है। इसलिए भरोसे को लोग नहीं हैं और विपक्षी एकजुटता का हवा निकल जाएगा। पहले भी निकला है, हर चुनाव के पहले ये कोशिश होती है कि हम एकजुट हो जाएं, लेकिन कौन आपके साथ जाएगा? क्या आप केरल में कांग्रेस पार्टी के साथ जाएंगे जिनके खिलाफ चुनाव लड़ते हैं? क्या पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के साथ आप जाएंगे जिनके खिलाफ आप चुनाव लड़ते हैं? बाकी जगह आपका कोई नाम लेवा नहीं है।
अच्छा,
तो एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं और प्रधानमंत्री के कई स्वयं भी उम्मीदवार हैं। ये सब एकता में बाधा है और सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी की अकेली ताकत इतनी है कि उसको पूर्ण बहुमत में आने से कोई रोक नहीं सकता है। दो तिहाई बहुमत लाने से कोई नहीं रोक सकता है। नरेंद्र मोदी को तिबारा प्रधानमंत्री बनने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है।
आप कह रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में विपक्ष में लड़िएगा, यहाँ भी तो जदयू और राजद एक दूसरे के विपक्ष में लड़े थे, लेकिन यहाँ तो एकजुट हो गए ना।
तो हो जाए ना, देखिए राज्यों के अंदर जो मतभेद है, एक दूसरे के खिलाफ लड़ते थे, वो अभी भी बरकरार है। और सबसे बड़ी बात है कि कौन किसको नेता मानने जा रहा है। क्या ममता बनर्जी इनके साथ जाएंगी? पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी को अपने साथ कर लें तो मान लेंगे कि बहुत बड़ी उपलब्धि आपको हासिल हो गई है। क्या राहुल गांधी दूसरे को प्रधानमंत्री मानेंगे? क्या केसीआर नीतीश को तवज्जो देंगे? क्या नीतीश कुमार केजरीवाल को प्रधानमंत्री मानेंगे? तो एक तो वैकेंसी है नहीं, और एक अनार सौ बीमार सूर्य फुटौवल की स्थिति है। सब स्वयंभू प्रधानमंत्री हैं और प्रधानमंत्री विपक्षी पार्टियां मिलकर नहीं बनाती है, प्रधानमंत्री देश की जनता बनाती है। और देश की जनता पूरी तरह अस्वस्थ है और पूरी तरीके से वह मानती है कि नरेंद्र मोदी के हाथों में ही देश सुरक्षित है, देश में प्रगति हो रहा है, देश तरक्की कर रहा है, जल कल्याणकारी योजनाओं का लाभ लोगों को मिल रहा है, लोगों को राशन मिल रहा है, लोगों को मुफ्त सिलेंडर मिल रहा है, लोगों का घर मिल रहा है, घर घर बिजली पहुंच रही है, किसानों के खाता में पैसा जा रहा है, महिलाओं का सशक्तिकरण हो रहा है, युवाओं की ताकत बढ़ रही है, रोजगार सृजित हो रहा है, लोगों को रोजगार का अवसर मिल रहा है, आंतरिक व्यवस्था पूरी तरह से ठीक ठाक है, देश सुरक्षित है और दुनिया में भारत की ताकत बढ़ रही है। तो भारत चौतरफा विकास कर रहा है, भारत की तरक्की हो रही है, देश और दुनिया में भारत प्रतिष्ठित हो रहा है। ऐसे में विकास की डोर न पड़े कमजोर, इसलिए जनता चाहती है कि हम सब चलें भाजपा की ओर, मोदी की ओर।